चलो भाई welcome back. हम बात करने वाले अमाइन चैप्टर के method of preparation and NCERT के इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स को। तो देखो भाई, सबसे पहले हमारा जो मेथड है ऑफ प्रिपरेशन ऑफ अमाइंस है, पहला हमारा फ्रॉम नाइट्रो कंपाउंड्स। अब यहाँ पर देखो नाइट्रोबेंजीन है, आप इसका reduction H two P D in ethanolic medium में कराते हो तो देखो एन ओ टू को किसमें कन्वर्ट कर देता है, एन एच टू में, यानी यहाँ पर तुम्हारा क्या बन जाता है, एनिलीन बन जाता है भाई। क्या बन जाता है, एनिलीन। अब वहीं पर देखो, अब अगर नाइट्रो नाइट्रोबेंजीन, इसको का नाम क्या है, नाइट्रोबेंजीन। अब नाइट्रोबेंजीन का देखो तुम reaction S N plus S C L या आयरन प्लस एस सी एल को उपस्थिति में कराओगे, उस केस में भी क्या बनेगा तुम्हारा, एनिलीन बनेगा भाई, ठीक है। अब अगला मेथड है देखो अमोनोलिसिस ऑफ अल्काइल हैलाइड। अब यहाँ पर देखो ये वाला बॉन्ड इधर टूटेगा तो ये लोन पेयर इस पे जाएगा और यहाँ से एक हाइड्रोजन निकल के तुम्हारा एच एक्स निकल जाएगा और बनेगा आर एन एच टू। अगली बार देखो यहाँ पे लोन पेयर है, इस पे अटैक करेगा, यहाँ से बाहर जाएगा और एक एच यहाँ से यानी एच एक्स बाहर जाएगा तो देखो टू डिग्री अमाइंस बनेगा। अगले केस में ए एक्स यहाँ जाएगा, यहाँ का लोन पेयर इस पे अटैक करेगा। अब यहाँ से देखो, यहाँ से देखो एक एच यहाँ पर है तुम्हारा अभी, एक एच यहाँ पर है आपका, यहाँ पर तुम्हारा एक एच अभी है, ठीक है। तो अब यहाँ से बेसिकली आपका होगा क्या, ये वाला लोन पेयर इस पर अटैक होगा, ये वाला यहाँ से जाएगा और यहाँ से तुम्हारा एच एक्स निकल जाएगा, ये वाला एच और ये वाला एक्स, तो एच एक्स निकलेगा और यहाँ से बनेगा तीन डिग्री अमाइंस। तो इस मेथड को हम बोलते हैं अमोनोलिसिस ऑफ अल्काइल हैलाइड। अब तीसरा जो मेथड है फ्रॉम रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल। तो रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल, देखो नाइट्राइल का रिडक्शन कराने पर देखो कार्बन की संख्या बढ़ रहा है, यहाँ पर देखो एक दो है, यानी एक ऐसा अमाइंस बनाना हो जिसमें कार्बन की संख्या बढ़ाना हो तो हमको उसका क्या कराना होगा, नाइट्राइल का रिडक्शन कराना होगा। अब यहाँ पर तुम्हारे जो देखो जो रिएजेंट है, या तो एच टू विथ निकल ले लो या L I L H four या तुम्हारा सोडियम का अमलगम हो, कौन कैसा मीडियम होना चाहिए, एल्कोहलिक मीडियम, ठीक है भाई। रिडक्शन ऑफ अमाइड की बात करो, देखो अब यहाँ पर अमाइड है R C double bond O N H two, अब यहाँ पर तुम्हारा L I L H four और फॉलोड बाई हाइड्रोलिसिस जब रिएक्शन कराओगे तो ये वाले बॉन्ड को तोड़ो, एक एच इसको और एक एच इसको दे दो, अगले बार एक एच इसको और एक एच इसको, तो वाटर निकाल दो R C H two N H two. इन दोनों रिएक्शन में देखो कार्बन की संख्या क्या हो रही है भाई, बढ़ रही है। अगला हमारा जो रिएक्शन है गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस। अब यहाँ पर देखो ये तुम्हारा थैलीमाइड है, क्या है, थैलीमाइड है। थैलीमाइड का देखो पहले तो यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन एसिडिक है तो यहाँ पर एसिड बेस रिएक्शन होगा। कौन सा रिएक्शन, एसिड बेस रिएक्शन होगा। तो एच और ओ एच मिलके क्या निकाल लेंगे, वाटर निकाल लेंगे और यहाँ पे बनेगा एन माइनस और के प्लस, एक तुम्हारा क्या बना, एक सॉल्ट बना। अब यहाँ पर देखो ये वाला बॉन्ड इधर टूटेगा तो नाइट्रोजन के पास तुम्हारा लोन पेयर है, आर के पास चला जाएगा, तो देखो यहाँ पे हो जाएगा एन के साथ तुम्हारा क्या लग जाएगा, आर लग जाएगा, ठीक है। तो इसका नाम क्या है, एन अल्काइल थैलीमाइड नाम है। अब फिर इसका एन ए ओ एच के साथ जब रिएक्शन कराओगे दो मोल, तब यहाँ पर देखो एक तो तुम्हारा सॉल्ट बनेगा, ठीक है। इस तरीके से बॉन्ड को तोड़ देना है, वो एन ए इधर ले लो और आप यहाँ एच को एक इधर और इस वाले का ऐसे लिख लो, ओ एन ए एक साइड में और एच यहाँ पे लिख लो, तो दो एच हो जाएंगे और ऐसे बॉन्ड को तोड़ दो, तो हमारा बनेगा वन डिग्री अमाइन। ये तुम्हारा है गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस। अगला हमारा जो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है Hofmann bromamide degradation reaction. तो यहाँ पर देखो अमाइड डिग्रेडेशन क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक कार्बन की संख्या कम हो जाती है। अब देखो बी are to होगा, चार मोल एन ए एच होगा, बनेगा तुम्हारा R N H two, R N H two और यहाँ से बनेगा N A two C O three two N A B R plus two H two O. ये तुम्हारा है हाफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन, ठीक है भाई। तो ये भी तुम्हारा वन डिग्री अमाइन बनाने का एक मेथड है। और यहाँ पर भी देखो इस वाले रिएक्शन में हम कभी भी, कभी भी एरोमेटिक अमाइंस इससे नहीं बना पाएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस स्टेप में देखो अगर तुमको एरोमेटिक अमाइंस बनाना होगा तो यहाँ पे एक्स लोगे, अब यहाँ पे एक्स देखो डबल बॉन्ड कैरेक्टर की वजह से बॉन्ड टूटेगा नहीं, तो यही रीजन है कि यहाँ पर तुम एरोमेटिक अमाइंस नहीं बना पाओगे। अब हम एन सी ई आर टी का कुछ प्रॉब्लम है उसको कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि C H three C H two C L into C H three C H two C H two N H two आपको बनाना है। यानी यहाँ पर देखो यहाँ पर कार्बन की संख्या, यहाँ पर कार्बन की संख्या दो है और यहाँ पर भी कार्बन की संख्या कितनी हो जा रही है, तीन हो जा रही है, यानी कार्बन की संख्या बढ़ रहा है। तो भाई यहाँ पर देखो इसको लिखो तुम C H three C H two C L. Carbon की संख्या बढ़ाने के लिए हमको रिएक्शन कराना होगा, हमको क्या लगाना है, सी एन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ से तुम्हारा एस एन टू मैकेनिज्म होगा, तो बनेगा C H three C H two और यहाँ पे लगेगा सी ट्रिपल बॉन्ड एन। अभी भाई इसका तुम क्या करा दो, रिडक्शन करा दो, और रिड्यूसिंग एजेंट भी तुम यहाँ से देखो, अभी हम लोगों ने देखा है कि जब कार्बन यहाँ पर हो जाए ना, नाइट्राइल हो जाए, तुम एच टू विथ निकल ले लो, कार्बन की संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो सेम उसी रिएक्शन को हम लोग फॉलो कर रहे हैं यहाँ पर, एच टू विथ निकल आप ले लो। अब देखो इस वाले बॉन्ड को तोड़ो, एक एच इसको, एक इसको, इस वाले को तोड़ो, एक एच इसको और एक एच इसको, तो यहाँ से बनेगा C H three C H two C H two, यहाँ पे बनेगा एन एच टू, ठीक है भाई। अगला रिएक्शन देखो इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पर भी कार्बन की संख्या बढ़ा है तो मतलब सेम काम C six H five C H two C L है, हमको यहाँ पर इसका रिएक्शन करा दो एन ए सी एन के साथ, तो देखो ये प्लस है माइनस है, ठीक है, ये तुम्हारा माइनस हो जाएगा और इधर तुम्हारा प्लस होगा, यानी इस तरीके से बॉन्ड तुम्हारा टूट रहा है यहाँ पर। तो बनेगा C six H five C H two, यहाँ पे बनेगा सी ट्रिपल बॉन्ड एन, ठीक है, एन ए सी एल निकल जाएगा। फर्दर हम इसका करा देते हैं एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, नहीं इसका रिडक्शन करा दो, इसको रिडक्शन बोलेंगे। तो यहाँ पर अभी कार्बन की संख्या क्या होगी, बढ़ जाएगी, ठीक है भाई। तो ये था हमारा इसका सोल्यूशन। चलो आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि write structure and IUPAC names the amide which gives propanamine by Hofmann bromide reaction. अब हाफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन में देखो क्या बनाना है, प्रोपेनामाइन, यानी C H three C H two C H two और यहाँ पे क्या लगाना है, एन एच टू, सॉरी। अब यहाँ पर देखो कार्बन की संख्या एक कम हो गया है। हाफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन में कार्बन की संख्या एक कम होती है, यानी हमको एक ऐसा अमाइड बनाना पड़ेगा जहाँ पर कार्बन की संख्या एक क्या हो, ज़्यादा हो, ठीक है। C H three C H two C H two C double one O N H two. अब यहाँ पर आप क्या कराते, क्या लेते हो, बी are to, और यहाँ से तुम ले लो के ओ एच, ठीक है। के ओ एच के कितने मोल होते हैं, चार मोल होते हैं। तो ये बन गया तुम्हारा हाफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन से हम लोगों ने इस प्रोडक्ट को बना लिया। तो write structure and IUPAC name, तो आईयूपीएसी नेम अगर इसका तुम लिखोगे तो चार कार्बन है तो ब्यूटेन, और इसके लिए सफिक्स क्या लगाते हो, अमाइड, तो हो जाएगा ब्यूटनामाइड। अगली, अगला जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि the amine produced by the Hofmann degradation of benzamide. अब यहाँ पे देखो बेंजामाइड, बेंजीन के खोपड़ी पर क्या लगाना है तुमको भाई, अमाइड लगाना है, C double one O N H two, और इसका हमको कराना है degradation B R two with K O H. तो अब देखो इस वाले को, इस वाले को हमको क्या करना है, इसको गायब कर देना है। तो यहाँ से हमको डायरेक्ट मिलेगा एन एच टू, ठीक है। तो ये जो कंपाउंड बना इसका नाम क्या है भाई, एनिलीन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि how will you convert benzene into aniline, benzene into aniline, ठीक है, बेंजीन इनटू एनिलीन। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, बेंजीन लिखो। अब इस बेंजीन का आप करा दो क्लोरीनेशन, तो सी एल टू यहाँ पर A L C L three ले लो, ठीक है, एनहाइड्रस L C L three. तो अब यहाँ पर इसका होगा क्लोरीनेशन, तो बन जाएगा क्लोरो, क्या बनेगा, क्लोरो बेंजीन बनेगा, ठीक है। अब जब ये क्लोरोबेंजीन बना तो अब हमको बेसिकली करना क्या है, यहाँ पर देखो इस वाले का तुम करा लो, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एन एच थ्री है, ठीक है। तो let me correct, देखो इसको हम ऐसे करा सकते हैं, बेंजीन है, बेंजीन कब करा लो नाइट्रेशन, राइट भाई, H N O three over H two S O four, तो बोलो क्या बनेगा, नाइट्रोबेंजीन बन जाएगा, नाइट्रोबेंजीन। अब इस नाइट्रोबेंजीन का अगर हम क्या कर दें, S N with S C L करा दो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा और ये आपका बन जाएगा एनिलीन, यहाँ पे हो जाएगा एन एच टू। अब अगला क्वेश्चन है benzene into N N, benzene into N N dimethyl aniline. अब यहाँ पर देखो भाई, ये वाला स्टेप दूसरे के लिए भी कॉमन होगा, कहाँ तक, इस वाले तक, ठीक है। अब यहाँ से देखो हम दूसरे को लेकर जाते हैं, पहले तुमको एनिलीन बनाना पड़ेगा। अब एनिलीन बनाने के बाद अब हम देखो काम क्या कर रहे हैं, एन एन डाई मिथाइल एनिलीन बनाना है। तो अगर हम यहाँ पर C H three C L के कितने मोल ले लें, two moles C H three C L ले लो। तो अब यहाँ पर कितने हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है ना, तो दोनों हाइड्रोजन को हटा दो, दो हाइड्रोजन को हटा दो, एक सी एच थ्री यहाँ बैठा दो और एक सी एच थ्री इस साइड बैठा दो, ठीक है। अब यही तुम्हारा क्या होगा, एन एन डाईमिथाइल एनिलीन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो कुछ तीसरा क्वेश्चन दिया है यह है कि C L C H two whole four C L, इसको तुमको किसमें कन्वर्ट करना है, hexane one comma six di amine, hexane one comma six di amine. अब यहाँ पर देखो कार्बन की संख्या कितनी है, चार है, और हमको कार्बन को छः लेके जाना है, कार्बन को छः लेके जाना है। तो अब उसके लिए बेसिकली हम क्या करते हैं यहाँ से, तो पहले देखो हम यहाँ से के सी एन से रिएक्शन करा देते हैं, के सी एन। तो अब देखो के सी एन या एन ए सी एन, और भी कितना मोल, दो मोल, तो एक सी एल इधर से हटाएगा और एक सी एल इधर से हटाएगा। तो देखना यहाँ एक सी एन यहाँ से, ये तुम्हारा सी एच टू, वो भी कितना है चार, और इधर भी तुम्हारा हो जाएगा C triple one A N. अब अगर इसका तुम करा दो रिडक्शन, रिडक्शन यानी एच टू के साथ निकल ले लो, तो ये भी तुम्हारा क्या बनेगा, C H two N H two इधर भी बन जाएगा, C H two C H two चार बार लिख ही लो, और इधर भी तुम्हारा क्या बनेगा, C H two N H two, ठीक है भाई। तो ये हो गया आपका final product. तो आई होप तुम लोगों ने इस लेक्चर को काफ़ी पसंद किया होगा। अगर आपको कुछ भी इससे सीखने को मिला हो तो लेक्चर को लाइक ज़रूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।